नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। Ayodhya में नवनिर्मित राम मंदिर की शोभा बढ़ा रही Ramlala की मूर्ति को बनाने वाले अरुण योगीराज का बुधवार को Bengaluru पहुंचने पर शानदार स्वागत हुआ। हम आपको बता दें कि योगीराज की मूर्ति उन तीन मूर्तियों में से एक थी जिसे अयोध्या मंदिर न्यास द्वारा चुना गया था। मूर्तिकार के केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पहुंचने के साथ ही बड़ी संख्या में BJP कार्यकर्ता माला लेकर उनका स्वागत करने के लिए उमड़ पड़े। उन्होंने जय श्री राम और योगीराज जिंदाबाद के नारों के बीच उन पर पुष्प वर्षा की। BJP कार्यकर्ताओं ने कहा कि मूर्तिकार ने भगवान श्री राम की मूर्ति बनाकर राज्य और अपने शहर मैसूर को गौरवान्वित किया है। हवाई अड्डे पर मौजूद योगीराज की पत्नी विजेता ने कहा कि वह बेहद खुश हैं कि उनके पति ने एक इतिहास रचा है। जहां तक भगवान की पोशाक की बात है तो आपको बता दें कि Ayodhya में नवनिर्मित राम मंदिर में Ramlala की पोशाक को डिजाइन करने वाले मनीष त्रिपाठी ने कहा है कि भगवान राम के साथ दिव्य संबंध ने उन्हें इस कार्य को पूरा करने में मदद की। मनीष त्रिपाठी ने कहा, हमने काशी में भगवान के लिए पीताम्बरी यानी पीला कपड़ा तैयार कराया। इसकी खास बात यह है कि इसे तैयार करने में रेशम के साथ साथ सोने और चांदी के तार का भी इस्तेमाल किया गया है। उन्होंने पोशाक तैयार करने में इस्तेमाल की गई सामग्री और डिजाइन के बारे में कहा, हमने पोशाक पर जो कढ़ाई की है उसमें वैष्णव प्रतीक हैं। उन्होंने कहा, सबसे बड़ी चुनौती ऐसा कपड़ा तैयार करना था जो बाल स्वरूप और भगवान की भव्यता के अनुरूप हो। उन्होंने कहा, मैंने भगवान से मुझे रास्ता दिखाने के लिए प्रार्थना की और उन्होंने मुझे उसके लिए संकेत दिखाए और ज्ञान दिया ताकि मैं ऐसा कपड़ा तैयार कर सकूं। लखनऊ में जन्मे और पले बड़े युवा डिजाइनर ने कहा कि 500 से अधिक वर्षों से इस आंदोलन का इंतजार कर रहे भक्तों की कल्पना और उम्मीदों पर खरा उतरना भी एक चुनौती थी। त्रिपाठी ने कहा, पोशाक को लेकर सभी से बहुत अच्छी प्रतिक्रिया मिलने के बाद मैं बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं। उन्होंने कहा, मुझे मेरी मां और मेरी पत्नी से सबसे अच्छी प्रतिक्रिया मिली, जिन्होंने अपने चेहरे पर मुस्कान और आंखों में आंसू के साथ पोशाक की सराहना की। हम आपको यही बता दें कि Ayodhya के मंदिर में Ramlala की प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद पहले दिन मंगलवार को भक्तों द्वारा तीन दशमलव एक सात करोड़ रुपए का चढ़ावा चढ़ाया गया। मंदिर के अधिकारियों ने बुधवार को यह जानकारी दी। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के ट्रस्टी अनिल मिश्रा ने बताया कि प्राण प्रतिष्ठा के दिन दस दान काउंटर खोले गए थे। बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद भक्तों ने दान काउंटर और ऑनलाइन दान के रूप में तीन दशमलव एक सात करोड़ रुपए का दान दिया। अनिल मिश्रा ने बताया कि तेईस जनवरी को पांच लाख से ज्यादा भक्तों ने दर्शन किए। अनिल मिश्रा ने कहा कि बुधवार को प्राप्त राशि का खुलासा गिनती के बाद किया जाएगा। उन्होंने कहा कि दर्शन व्यवस्थित ढंग से हो सकें, इसके लिए प्रशासन से चर्चा कर व्यवस्था की जा रही है। इस बीच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सह सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले ने Ayodhya के आसपास के संघ कार्यकर्ताओं को मंदिर की सफाई की जिम्मेदारी स्वीकार करने और सुव्यवस्थित तरीके से मंदिर दर्शन के संचालन में सहयोग करने का निर्देश दिया है। हम आपको यही बता दें कि Ramlala की प्राण प्रतिष्ठा के बाद आम लोगों के लिए खोले गए Ayodhya के मंदिर में तीसरे दिन गुरुवार को भी श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिली। रामपथ और मंदिर परिसर के आसपास सुबह से ही श्रद्धालुओं की लंबी लंबी कतार देखने को मिली। कड़ाके की ठंड, कोहरे और शीतलहर के बीच लोग मंदिर के बाहर लाइन में खड़े नजर आए। श्रद्धालु जय श्री राम के नारे लगाते दिखे।
हम लोग बैंगलोर कर्नाटका से आए हैं। हाँ सर।
हाँ, बहुत बहुत सालों से हम लोग इंतजार कर रहे थे, आज हम लोग को मौका मिला और प्रभु ने आज ही बुला लिया हम लोगों को दो ही दिन में। मुझे शब्दों से व्यक्त नहीं हो रहा है, बहुत इमोशनल हूँ मैं और बहुत सालों से इसका इंतजार था, आज मुझे मौका मिला है। बहुत जोर से हम लोग जा रहे हैं, बहुत हम लोग बारह पंद्रह लोग हम लोग आए हैं अभी, सब हम लोग जा रहे हैं यहाँ। कल रात ढाई बजे आए हम लोग।
मैं बहुत खुश हूँ और यूपी गवर्नमेंट का आभारी हूँ और सभी मोदी का क्रेडिट है। हम लोग बहुत इंतजार कर रहा था मंदिर के लिए, दर्शन के लिए। अभी आज जा रहे हैं हम लोग, सभी कर्नाटक से आए हैं, ग्यारह बारह लोग।
हम Bengaluru से आए हैं, कर्नाटक से आए हैं। फाइव हंड्रेड ईयर्स का वेट है हमारा आ, राम मंदिर बनाना, तो बहुत खुश है हम, बहुत इमोशनल हूँ मैं। Ramlala का दर्शन होना है, बहुत भक्ति से आ रहे हैं हम। सो सब लोगों को भक्ति से आना, दर्शन करके जाना, वही है हमारा इच्छा है।
আমরা বাংলা থেকে এসেছি, পশ্চিমবঙ্গ। আম- আমরা এখানে অনেক দিন থেকে চেষ্টা করছিলাম, তো একুশ তারিখে বেরিয়েছি। তো আমরা একুশ তারিখ এখানে আসার প্ল্যান ছিল, আমরা পৌঁছে গিয়েছিলাম, কিন্তু এত ভিড়ের জন্য এখানে পৌঁছাতে পারিনি। তারপরে বাইশ তারিখেও এখানে ছিলাম, বাইশ তারিখেও চেষ্টা করেছি আসার জন্য, প্রচণ্ড ভিড় ছিল, তার জন্য এখানে পৌঁছানো একদম অসম্ভব হয়ে গেছিল। তেইশ তারিখে চেষ্টা হয়েছিল, কিন্তু তেইশ তারিখে অনেক ব্যারিকেডিংয়ের জন্য হয়নি। চব্বিশ তারিখ কালকে আমরা এখানে না থেকে পরে লখনৌ চলে গেছিলাম, লখনৌ থেকে একটু- একটু ঘোরাঘুরি করে আজকে সকালে এখানে পৌঁছে পরে প্রভুর দর্শন করলাম।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।